सर बहुत ही बढ़िया तरीके से आपने पिछले वाले क्वेश्चन का आंसर दिया। अब दूसरा क्वेश्चन मेरी तरफ से ये है कि आप जैसे देखते हो इस्लाम में एक भगवान बोलते हैं, अल्लाह है, वो है। क्रिश्चियन में आप बोलते हैं जीसस गॉड कहते हैं। अपने हिंदुत्व में 33 करोड़ देवी देवताओं का क्या कॉन्सेप्ट है और ये कैसे आया आपने यहाँ पे थोड़ी रोशनी डाली।
वेरी गुड। एक तो सत्य एकम सत विप्राह बहुधा वदंती, एक ही सत्य को अलग अलग एंगल से लोग सोचते हैं, समझते हैं। ईश्वर से कोई लड़ाई नहीं है, ईश्वर से कोई झगड़ा नहीं है, लेकिन मेरा ईश्वर सच्चा और आपका ईश्वर गलत, वहां से सारी बखेड़े हो जाते। सत्य एक ही है। जैसे एक चांद है और हजारों मटके पानी भरे हुए जमीन पर रख दिए जाए तो सभी सभी का जो चांद का रिफ्लेक्शन है वो सभी मटके में पड़ेगा। कबीर ने भी कहा है, सब घट मेरो साइया खाली घट नहीं कोई, सब घट मेरो साइया खाली घट नहीं कोई, बलिहारी उस घट की जागट में प्रकट होई, जागट में प्रकट होई। तो सभी में रिफ्लेक्शन प्रतिबिंब तो पड़ेगा ही चांद का, तो सभी में जो मटके में चांद के जो रिफ्लेक्शन पड़ रहा है तो हजारों चांद नहीं है, लेकिन उसका रिफ्लेक्शन है। वैसे ही ईश्वर तो एक ही है, लेकिन हमारी जो फिलोसॉफी कहती है हिंदुइज्म में, वह ये कहती है कि सभी में भगवान है। मतलब पेड़ पौधों में भी भगवान है, वनस्पति में भी भगवान है, पहाड़ों में भगवान है, हमने उस, उनको भी पूजा की है। तो कण कण में शंकर, प्रत्येक कण में भगवान है, पार्टिकल में भी भगवान है। तो ये यही एक फिलोसॉफी है जो पूरे विश्व से अलग करती है हमारे देश की। हम मेरे भगवान, मेरा सत्य ही सही है और आपका सत्य गलत है, ये जब तक कट्टरता रहेगी तब तक सारे धर्म विवाद में रहेंगे, विखवाद में रहेंगे, प्रॉब्लम में रहेंगे। तो एक दूसरा, आप किसी भी दुकान, मिठाई की दुकान में जाओगे तो वहाँ काजू कतरी भी पड़ी है, वहाँ पेड़े भी है, वहाँ पे हलवा भी है, वहाँ पे बूंदी के लड्डू भी है, तो सभी मिठाइयाँ हैं। लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको हम मिठाई बोलते हैं, और ऐसी कौन सी चीज़ अंदर पड़ी है जिसमें मिठाई के बिना है? तो भगवान सब में है, हम सब में हैं। तो हम पूरा जो कॉन्सेप्ट हमारा जो इंडियन कल्चर में, जो हिंदुइज्म में, जो कल्चर में जो फिलोसॉफी है, वो सब में भगवान, समस्त सर्वेषु भूतेषु।
सर्वे भवन्तु सुखिनः, तो सर्वे की बात कर रहा है तो उसमें ना इस्लाम की बात कर रहा है, ना क्रिश्चियन की बात कर रहा है, वसुधैव की बात कर रहा है तो पूरा पृथ्वी की बात कर रहा है, सर्व सामान्य जन समुदाय की बात कर रहा है, प्रत्येक इंसान को ईश्वर बनने की जो क्षमता दे रहा है वह है भारत की इंडियन फिलोसॉफी। और इंडियन फिलोसॉफी के हिसाब से कह, कही जाए तो हर हम लोग बचपन में हम लोग गांव में रहते थे तो गांव में अक्सर एक दूसरे को मिलते तो राम राम बोलते हैं, यानी तुम तुम्हारे जो भीतर है उसको भी नमस्कार, मेरे भीतर जो राम है उनको भी नमस्कार। इसलिए जैन देरासर में जाता है, मंदिर में हिंदू जाता है, इस्लाम मुसलमान मस्जिद में जाता है, क्रिश्चियन चर्च में जाता है, लेकिन होटल में सभी जाते हैं। मंदिर मस्जिद बैर बढ़ावती, एक करती मधुशाला। हरिवंश राय बच्चन जी ने भी कहा है, मंदिर मस्जिद बैर बढ़ाती है, एक करती मधुशाला। मंदिर तोड़ो मस्जिद तोड़ो, लेकिन प्यार भरा किसी का दिल मत तोड़ो। जिस दिल में खुदा बसता है उस दिल को मत तोड़ो। तो भगवान कहाँ रहते? ईश्वर सर्वभूतानां हृदय सर्जन तिष्ठति। ईश्वर एक इंडिविजुअल है, हमारे प्रत्येक के मन में निवास करता है। और धर्म एक ऐसी चीज है, भीड़ का धर्म विषय नहीं है। जो बहुत बड़ी भीड़ इकट्ठी कर दे वो धर्म का विषय हो सकता है, लेकिन आध्यात्मिक विषय नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति का ईश्वर अपने भीतर है और उसको अपने भीतर ही डिस्कवर करना है, खोजना है, आविष्कार करना है। जो उस खोज को प्राप्त कर लेता है वो वही रास्ते जाएगा, चाहे वो एक ईश्वर को मानता है या बहुत सारे ईश्वर को मानता है। जिसकी जैसी भावना प्रभु मूर्त लागे तैसी, जिसकी जैसी भावना होगी वैसे ही ईश्वर रिफ्लेक्ट होते हैं, प्रतिबिंबित होते हैं। इसलिए मनुष्य को चाहिए अपने विचार, अपने भावों को श्रेष्ठ बनाए। धन्यवाद। अस्तु। ओम।